जीवन में कोई हमारा साथ दे या ना दे, हमारी परछाई हमेशा हमारे साथ रहती है। हमारी त्वचा का रंग जो भी हो, पर हमारी परछाई का रंग हमेशा काला ही हमें नजर आता है। आज कुछ गतिविधि के माध्यम से हम जो है हमारी रंगीन परछाइयों से रूबरू होंगे। हम कंप्यूटर और मोबाइल स्क्रीन के अंदर जाएंगे, समुंदर की गहराइयों में गोता लगाएंगे और अंत में एक खूबसूरत सी पैटर्न बनाती हुई गतिविधि भी करेंगे। और इन गतिविधियों के माध्यम से हम समझेंगे कि प्रकाश जो है वो सीधे मार्ग में चलता है, वो सीधा चलता है। और ये भी समझेंगे कि परछाई आखिर बनती कैसे है, सफेद और काला रंग होता क्या है, अलग-अलग रंगों की पहचान हमारी आंख कैसे करती है, इनके ऊपर चर्चा करेंगे। परछाई वास्तव में प्रकाश की गैर हाजिरी को दर्शाता है। जैसे कि चंद्र ग्रहण के समय पृथ्वी की परछाई चांद के ऊपर गिरती है और ये इसलिए होता है क्योंकि चांद और सूरज के बीच में पृथ्वी आ जाती है और सूरज की जो रोशनी है वो चांद के कुछ हिस्से तक नहीं पहुंच पाती और वो भाग हमें काला नजर आता है। अब परछाई को समझने के लिए एक सरल सी गतिविधि से शुरुआत करते हैं। यहाँ पे मैंने मोबाइल टॉर्च शुरू की हुई है और उसकी सफेद रोशनी इस दीवार पे गिर रही है। उसके बीच में जब मैं ये पेन रख देता हूं तो उसकी काली परछाई दीवार पे नजर आती है और ये वही स्थान है जहां पे मोबाइल टॉर्च की रोशनी नहीं गिर रही है। अब इस मोबाइल टॉर्च के बदले मैं ये लाल, नीले और हरे रंग की एलईडी जला देता हूं और अब मैं जब पेन इसके बीच में रखता हूं तो मुझे तीन अलग-अलग परछाइयां नजर आती हैं। इसे समझने के लिए हम बारी-बारी से एक-एक एलईडी को जलाते हैं। अब सिर्फ लाल एलईडी जल रही है और हमारी दीवार है वो भी लाल रंग की है। पेन की जो परछाई है वो भी काले रंग की ही नजर आ रही है। ये वही स्थान है जहां पे लाल रोशनी नहीं गिर रही है। उसी तरह से ये जो दूसरी वाली है वो लाल रंग की एलईडी से बन रही है। उसको जब भी मैं बंद कर देता हूं तो ये गायब हो जाएगी और चालू करने पर फिर से आ जाती है। क्योंकि ये दोनों एलईडी अलग-अलग जगहों पे हैं, उसी वजह से ये जो नीली एलईडी की वजह से ये जो परछाई बन रही है, खाली स्थान पर ये लाल रंग की रोशनी वो जगह भर देती है। उसी तरह से लाल एलईडी की वजह से जो परछाई बन रही है उसकी खाली जगह को नीले रंग की रोशनी भर देती है। यही कारण है कि हमें इस जामुनी रंग की दीवार पे दो अलग-अलग परछाइयां मिल रही हैं। इससे हम ये भी समझ सकते हैं प्रकाश जो है वो सीधी रेखा में चलता है। उसको समझने के लिए यहाँ पे लाल एलईडी और दीवार के बीच में मैंने एक लकड़ी का ये टुकड़ा रखा हुआ है जो प्रकाश का मार्ग भी दिखाता है।
हालांकि ये जो लाल रोशनी है वो पूरे दीवार के ऊपर गिर रही है, बट उसमें से एक मार्ग ये भी है। आप देख पा रहे होंगे कि उस प्रकाश के मार्ग में रुकावट पैदा होती है और उसी की परछाई यहाँ पे हम पीछे देख पा रहे हैं। उसी तरह नीली एलईडी और दीवार के बीच में मैंने ये लकड़ी का टुकड़ा रखा हुआ है। अब क्योंकि प्रकाश का मार्ग सीधी रेखा में है, उसी वजह से ये जो पेन है मार्ग में रुकावट पैदा नहीं करती, यही वाले स्थान को नीली रोशनी भर देती है। अब मैं तीनों बल्ब को ऑन कर देता हूं और ये जो दीवार है वो सफेद रंग की मुझे नजर आ रही है और तीन अलग-अलग परछाइयां मैं देख पा रहा हूं। ये जामुनी रंग तो हमने पहले भी देखा हुआ है, जब लाल और नीले का प्रकाश मिलने पर वो रंग हमें मिल रहा था। ये पीले और आसमानी रंग की परछाई कैसे बनी, क्या आप वो हमें बता पाएंगे? ये वाले स्थान तक नीले रंग की रोशनी नहीं पहुंच पाती क्योंकि उसके बीच में पेन आ जाती है और यही स्थान पर लाल और हरे रंग की रोशनी बनकर पीला रंग बनाती है। उसी तरह ये वाली जगह पर लाल रंग की रोशनी नहीं पहुंच पाती और उसी जगह को हरा और नीले रंग की जो रोशनी है वो मिलकर आसमानी रंग बनाते हैं। अब मैं इन तीनों एलईडी के सामने एक कागज का टुकड़ा रख देता हूं। इसमें भी आप जामुनी, आसमानी और पीले रंग की उसकी परछाई देख पा रहे होंगे। और जैसे ही मैं उसको दीवार के पास ले जाता हूं तो आप देखेंगे कि आपको हरा और नीला रंग भी देखने को मिलता है और बाद में अंत में काला रंग भी नजर आता है। इसके बारे में आप अपनी हाथों के साथ बिल्कुल सुंदर परछाइयों के साथ खेलते हुए और अलग-अलग आकारों को इन तीनों एलईडी के सामने रख के खेलते हुए भी सोच सकते हैं। इन रंगीन परछाइयों को समझने के बाद एक और मन में प्रश्न होता है कि ये जो बीच वाली काली परछाई है उसका रंग क्या है, या फिर हमारी खुद की जो परछाइयां होती हैं उनका रंग क्या है। परिभाषा के अनुसार किसी भी रंग के ना होने को हम उसको काला रंग बोलते हैं, या फिर आम जीवन में बाकी सब आसपास के रंगों के हिसाब से कम रंग होने पर भी हम उसे काला बता देते हैं। जैसे कि थ्री इडियट्स मूवी के ये सीन में चतुर के जो बाल है वो काले रंग के नजर आ रहे हैं, पर क्या यह काला रंग है या फिर सिर्फ कम सफेद है, इसे पता करते हैं। यह पता करने के लिए हमने अपनी स्क्रीन पर सफेद बैकग्राउंड के बीच में ये काले गोले रंग का चित्र प्रोजेक्ट किया है। अब इस काले भाग में जब मैं अपनी हाथ को ले जाता हूं तब आप जो है वो इसकी काली परछाई स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे।
इसका मतलब ये हुआ कि यह भाग काला नहीं, परंतु ये सफेद बैकग्राउंड के मुकाबले हमें काला नजर आ रहा है। अब मैं इसी चित्र को कैमरा की मदद से प्रोजेक्टर की ओर देखता हूं तो मुझे कुछ इस प्रकार से रोशनी नजर आती है। अब मैं काले गोल वाले भाग में जब जाता हूं तो कुछ इस प्रकार से मुझे रोशनी नजर आती है। इसका मतलब ये हुआ कि ये काले भाग में कम रोशनी है और बाहर वाले सफेद बैकग्राउंड में ज्यादा रोशनी है। बाहर अंदर, बाहर अंदर। ये जो अंदर के काले रंग का गोला है वह बस सफेद बैकग्राउंड का एक शेड मात्र ही है। सफेद रंग असल में हमारे दिमाग की ही उपज है। जब सभी रंगों को मिला दिया जाए तब यह रंग मिलता है। जैसे कि यहाँ पे लाल, नीले और हरे बल्ब की रोशनी गिरने पर यह सफेद रंग नजर आ रहा है। जब ये रोशनी किसी भी वस्तु पे गिरती है, जैसे कि इस चित्र की मछली पर, तब लाल रंग के अलावा सभी रंग के प्रकाश को सोख लेती है और सिर्फ लाल प्रकाश ही हमारी आंखों तक पहुंचता है और इसी वजह से हमें ये मछली लाल रंग की नजर आती है। अब मैं लाल एलईडी को बंद करके सिर्फ नीले और हरे रंग की एलईडी ही ऑन रखूं तो आप देख पा रहे होंगे कि ये मछली सारे प्रकाश को सोख के हमें लगभग काले रंग की दिख रही है। वास्तव में समुंदर की 100 मीटर की गहराई पे जाने पर कुछ इसी प्रकार की रोशनी नजर आती है। नीले और हरे रोशनी के मुकाबले लाल रंग की रोशनी है वो कम गहराई तक पानी में जा पाती है और यही वजह है कि लाल रंग की मछलियां, उनकी जो शिकारी मछलियां होती हैं, उनको काले रंग की दिखती है और जल्दी से नजर में नहीं आती। पर आखिर में इन रंगों की पहचान हम कैसे कर पाते हैं? चलिए उसके लिए एक मजेदार गतिविधि करते हैं। अब लाल और हरी एलईडी को चालू करके पीवीसी पाइप का एल्यूमिनियम फॉइल वाला छोर जो है उसके सामने रहे वैसे रख देता हूं। और जब आप ये पीछे के बटर पेपर वाले छोर से देखते हैं तो आपको देख के आश्चर्य होगा कि यहाँ पे पीली रोशनी नजर आती है। एल्यूमिनियम फॉइल में अलग-अलग प्रकार से छेद करके आप सुंदर सी ये आरजीबी पैटर्न्स बना सकते हैं। हमारी आंखों में लाखों की संख्या में प्रकाश के रिसेप्टर्स रहते हैं, पर इनके प्रकार सिर्फ तीन ही हैं। हर एक प्रकार लाल, नीले और हरे हिस्से के अनुरूप तरंग लंबाई को ही संवेदनशील होते हैं। इन रिसेप्टर्स को हम कोन्स कहते हैं। अलग-अलग तरंग लंबाई वाले प्रकाश अलग-अलग प्रकार के कोन्स में संवेदना जगाते हैं।
उत्तेजित होने के बाद ये कोन्स दिमाग को सिग्नल भेजते हैं और दिमाग उनको प्रोसेस करके हमें अलग-अलग रंगों की अनुभूति करवाता है। कौन से प्रकार के और कितनी मात्रा में ये कोन्स उत्तेजित होते हैं उसी से रंग निश्चित होता है। हमारी आंखों में पीले रंग के लिए कोन्स नहीं होते, परंतु पीली रोशनी यानी कि पीले रंग के अनुरूप तरंग लंबाई वाला प्रकाश जरूर होता है। जब लाल और हरे रंग की रोशनी हमारे आंखों में एक साथ गिरती है तब वो इसके अनुरूप कोन्स को उत्तेजित करती है और वह हमें पीले रंग की नजर आती है। इसका मतलब तो ये हुआ कि लाल और हरे रोशनी साथ में हमारे आंखों में गिरे या फिर पीली रोशनी हमारे आंखों में गिरे, वो दोनों ही हमें समान नजर आएगी। कंप्यूटर और मोबाइल की स्क्रीन्स भी रंग दिखाने के लिए इन्हीं सिद्धांतों पे काम करता है। आप जब अपने मोबाइल की स्क्रीन माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे तब आपको खूब सारे छोटे-छोटे लाल, नीले और हरे बल्ब नजर आएंगे। आप अपना खुद का भी एक माइक्रोस्कोप बना सकते हैं। लेजर लाइट के अंदर रहने वाला ये छोटा सा लेंस निकाल के आप अपनी मोबाइल की कैमरा के ऊपर लगा देंगे और उसके बाद स्क्रीन पे देखेंगे तो यही आप नजर पाएंगे। छोटे-छोटे लाल, नीले और हरे, अ, LEDs को आप अलग-अलग स्क्रीन के रंगों में देख सकते हैं।